जहां तक दिखाई दे, वहां तक जाने की कोशेश सरूर करें, जब आप वहां पहुचोगे, तब आप इससे आगे भी देख पाऊगे, परिस्थितियां विपरीत हो तो कुछ लोग तूट जाते हैं, और कुछ लोग रिकॉर्ड दोर देते हैं, सफलता का कोई शॉर्ट कट नहीं है, इसके लिए कड़ी मेहनत करें, किसी भी काम में अगर आप अपना सो परसंट देंगे, तो आप सफल हो जाएंगे, यह बात मायने नहीं रखती, कि आप कितना धीमे चल रहे हैं, मायने यह रखता है, कि आप रूके कब तक नहीं, महानता कभी न गिरने में नहीं ह बल की हर बार गिरकर उट जाने में है, हारना सबसे बुरी विफलता नहीं है, कोशिश न करना ही सबसे बड़ी विफलता है, महनत इतनी खामोशी से करो, कि सफलता शोर मचा दे, जैसा आप सोचते हैं, वैसा आप बन जाएंगे, कमजोर तब रूपते हैं, जब वे थक जा करते हैं, लाखों किलोमीटर की यात्रा एक कदम से ही शुरू होती है, मन्जिल मिले ना मिले ये तो नुकद्दर की बात है, हम कोशिश भी ना करें, ये तो गलत बात है, सफल लोग कभी भी बिस्तर पर आराम नहीं करते, बल्कि उनके लिए उनका काम ही आराम होता है, जो यह कर सकते हैं, असलभव शब्द का प्रयोग केवल कायर ही करते हैं, बहादुर और बुद्धिमान वेप्ती अपना मार्ग स्वेंद बनाते हैं, संगर्ष इंसान को मजबूत बनाता है, फिर चाहे वह कितना भी कमजोर क्यों नहों, सबसे बड़ा रोग, क्या कहेंगे ल दूसरा सफना देखने के होसले को जिन्दगी कहते हैं, जिन्दगी में आप कितनी बार हारे, यह कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि आप जीतने के लिए पैदा हुए हैं, मुश्किलों से डर कर भागना कायरता है, उनका डढ़ कर सामना करें, जो मनुश्य अपने कदमों पर विश्वास करते हैं, वही सफलता की मन्जिल तक पहुचते हैं, अगर आप किसी चीज के सपने देख सकते हैं, तो आप उसे हासिल भी कर सकते हैं, मुसीबतों से बचने की कोशिशे नई मुसीबतों को जन्म देती हैं, जब एक ही जोग पर दोबारा नहीं हस्ते, तो एक ही दुख पर भी दोबारा परिशान नहीं होना चाहिए, अगर हम ठान लें, तो कुछ भी करना असंभव नहीं है।